हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक ticket बुक किए हैं और वो ticket अगर वेटिंग लिस्ट में रहता है, जैसे अगर मान लीजिए जैसे आपने जब ticket बुक किया तो वेटिंग लिस्ट 50 था और जब चार्ट बन गया, मतलब जिस दिन ट्रेन जाने वाली है उसके चार घंटे पहले चार्ट बन जाती है, तो चार्ट बनने के बाद भी आपका ticket confirm नहीं होता है। जैसे मान लीजिए वेटिंग लिस्ट पहले पचास था, वेटिंग लिस्ट दस पर आकर के रुक गया, तो आपका क्या होगा, मतलब आप जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे। अगर नहीं जा पाएंगे तो पैसा कम मिलेगा, कितना मिलेगा, इस video में आपको पूरा डिटेल बताऊंगा। तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड अगर आपका waiting list ticket confirm नहीं होता है तो क्या होगा, पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए यहाँ पे मैं सबसे पहले मैं एक waiting list ticket मैं बुक किया था, वेटिंग लिस्ट ग्यारह था। वेटिंग लिस्ट ग्यारह जब मैंने बुक किया था उसके कुछ दिन के बाद वेटिंग लिस्ट नौ आ गया, सात आ गया, छः आ गया। तो फ्रेंड ग्यारह जून को मैंने ticket बुक किया था, ग्यारह जून को भी चार वेटिंग लिस्ट वहाँ पर था। तो चार्ट बनने के बाद भी वहाँ पे वेटिंग लिस्ट वहाँ पे दिखा रहा था कि चार वेटिंग लिस्ट अभी भी है। मतलब बहुत सारे लोगों का तो कंफर्म हो जाता है तो वो लोग यात्रा कर सकते हैं, लेकिन जब चार्ट बन जाता है उसके बाद जिन लोगों का वेटिंग लिस्ट रह जाता है, जैसे वेटिंग लिस्ट चार पे अटक गए, वेटिंग लिस्ट पाँच, वेटिंग लिस्ट दस, इस तरह से बहुत सारे लोगों का होता है। तो अगर वेटिंग लिस्ट में रहेगा तो आप यात्रा नहीं कर सकते हैं, यह रूल है। तो फ्रेंड बहुत सारे लोगों के मन में ये डाउट होगा कि हमारा पैसा कब आएगा, उसके लिए क्या करना होगा, हम अपना ticket कैंसिल करें या उसी तरह से छोड़ दें, कैसे क्या होगा। तो इस video में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि मैं 11 जून को ticket बुक किया था और 11 जून को भी वेटिंग लिस्ट था। तो फ्रेंड वहाँ पे P Q Wl waiting list वहाँ पे चार दिखा रहा था, तो हमने वहाँ पे कुछ नहीं किया, दो दिन तक उसी तरह से दिखा रहा था। मतलब बहुत सारे लोग घबरा जाएंगे कि क्यों इस तरह से दिखा रहा है, वहाँ पे कैंसिल क्यों नहीं हो जा रहा है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जब वेटिंग लिस्ट आपका ticket रहेगा, अगर कंफर्म नहीं होगा तो वो कैंसिल हो जाएगा जब ट्रेन चली जाएगी। लेकिन फ्रेंड वहाँ पे हमने दो दिन तक वहाँ पे देखा कि पी क्यू डब्ल्यू एल वहाँ पे दिखा रहा है और वहाँ पे कैंसिल नहीं लिख रहा है, बल्कि ट्रेन वहाँ पे ग्यारह तारीख को चली गई है, चौदह तारीख को, बारह तारीख को मैं चेक किया तब भी वही दिखा रहा था, दो तीन दिन तक वही दिखा रहा था। लेकिन तीन दिन के बाद फ्रेंड वहां पर कैंसिल लिख दिया, आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं, मैं स्क्रीनशॉट लेकर के रखा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं दो तीन दिन के बाद यहाँ पे कैंसिल यहाँ पे लिख के आया, देख सकते हैं यहाँ पे करंट स्टेटस यहाँ पे दिखा रहा है कैंसिल। उसके बाद फ्रेंड जब आपका मान लीजिए ticket कैंसिल हो जाता है या आप अपने खुद मान लीजिए किसी का ticket कैंसिल करते हैं तो तीसरे या चौथे दिन आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में या वॉलेट में जहां से भी आप पेमेंट किए रहेंगे उसमें आ जाता है। लेकिन फ्रेंड हमारा जो ticket है वो ग्यारह तारीख को waiting था, तो मान लीजिए ट्रेन चली गई, उसके दो तीन दिन बाद कैंसिल हुआ, मतलब तेरह या चौदह को हमारा ticket कैंसिल हो गया, तो सत्रह अठारह को पैसा आ जाना चाहिए था, लेकिन पैसा नहीं आया। बीस तारीख तक हम इंतजार किए लेकिन फिर भी पैसा नहीं आया, इक्कीस बाईस गया। उसके बाद फ्रेंड हम एक और स्क्रीनशॉट आपको दिखा देता हूं। जब आप रिफंड हिस्ट्री में आप जा कर के चेक करेंगे, जो रिफंड हिस्ट्री जो रिफंड स्टेटस होता है उसमें यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं साफ साफ लिखा है कि अमाउंट डिडक्टेड, मतलब चार सौ ग्यारह रुपये यहाँ पे हमारे बैंक अकाउंट से कटे थे, और रिफंड अमाउंट देख सकते हैं तीन सौ चालीस रुपये यहाँ पे लिख रहा है, मतलब यहाँ पे लिख रहा है कि रिफंड हम करेंगे तीन सौ चालीस रुपये। उसके बाद यहाँ पे नीचे यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है refund amount has been sent your wallet या बैंक ट्रेवल एजेंट या अकाउंट, मतलब यहाँ पे बोल रहा है कि refund amount has been sent, मतलब भेज दिया गया है और जो आपके वॉलेट में जाएगा या बैंक में जाएगा, ट्रेवल एजेंट के अकाउंट में जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड मैं भी यही इंतजार कर रहा था कि क्यों पैसा नहीं आया। ये देख सकते हैं यूपीआई देख सकते हैं, Paytm से कटा था यूपीआई, Paytm के यूपीआई से। तो आ, हमारा जो पैसा है वो पैसा आया चौबीस तारीख को। तो आप सोच लीजिए कि ग्यारह तारीख को वहाँ पे मान लीजिए कैंसिल तेरह तारीख को हुआ था, तो तेरह सोलह या सत्रह को आ जाना चाहिए था, लेकिन चौबीस तारीख को पैसा आया था। तो इस video को बनाने का मकसद यही है कि अगर आपका भी Waiting लिस्ट रह जाता है चार्ट बनने के बाद, तो आप ये मत सोचिए कि दो तीन दिन में पैसा आ जाएगा, तीन चार दिन में पैसा आ जाएगा, नहीं। अब आप मेरा देख सकते हैं यहाँ पे चौदह दिन लग गया था। इसी तरह से आपका भी चौदह दिन पंद्रह दिन लग जाएगा। लेकिन फ्रेंड आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, पैसा आपके अकाउंट में ज़रूर आएगा। आप ये मत सोचिएगा कि चौदह दिन हो गया, पंद्रह दिन हो गया, हमारा पैसा क्यों नहीं आया, तो पैसा आ जाएगा, आप घबराइएगा मत। तो फ्रेंड ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोग फेस किए होंगे कि उनका पैसा क्यों नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड आशा करता हूँ कि ये video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।